पूरी दुनिया ग्लोबल वार्मिंग के लिए चिंता करती है। हमें गालिया देती रहती है। बर्बाद करने वाले लोग हमारा जवाब मांग रही है। अगर प्रकृती की सबसे ज़्यादा सेवा किसी ने की है, तो भारती समाज ने की है। हम वो लोग हैं जो नदी को मी मा कहते हैं, पौधे को परमात्मा कहते हैं, छोड में रन छोड ये हम कहते हैं। और हमें इस दुनिया समझा रहे हैं कि ये करो भो न करो। भारत ने अपनी भूमी का सफ़्ष करनी चाहिए, दुनिया के सामने है। आज विश्वजी संकट से गुजर रहा है, उस समझा का समाधान हमारे सांसकूर्तिक मुल्यों में है, हमारे जीवन के आदर्सों में जुड़ा हुआ है, ये विश्वास के साथ जाना चाहिए, और ये मेरी भारतिय समाध से सरवाधी का पेक्षा है। हमारे यहां महलाएं जितना वृत करती हैं हिंदुस्तान में, सारे वृत देख लिजिए, प्रकृति की पूजा होती है वो, प्रकृती का संमान करना है हमारे यहां समस्कार में होता है। हमारे यहां बच्चा बालक पत्थर बिस्तर से नीचे उतरता है उसके माँ उसको सिखाती है कि पहले पृत्वी माता की शमा मांगो अपना पैर रखने से बहले कि मैं माँ तुझे दुखी कर रहा हूँ मैं अपना पैर रख रहा हूँ पहले पुरुथी माता को प्रणाम करो फिर पहर रखो ये हमारे संस्कूरिति और संस्कार में पढ़ा हुआ है जिस समाज ने इसको संजोया हुआ है आज भिश्व को हिशाब देना पुट रहा है सूरिय के साथ गोडों के रत की कल्पना सूरिय को शक्ती रुप में मानना हमारी अमाना गया जग्दिस चंडर बोजने वे बनस्पती में जीव होता है ये कहा उसके बाद ही बनस्पती में जीव आया था नहीं है हम हजारो साल से पौद्धे में परमात्मा है ये देखने वाले लोग रहे है कहने का तात्वर है कि इस विशे में हमारी अपनी मास्टर ही हमारा सामर्थ है हम दुनिया के जवाब देने लोग नहीं है दुनिया का जवाब हमने मांगना चाहिए कि आप हैं जिन्होंने परकुर्दी को तबहा किया है हम वो लोग हैं जो मिल्किंग आप नेचर में मानते हैं एक्स्प्रोईटेशन आप नेचर उसे हम क्राइम मानते हैं और इसलिए दुनिया जिस संकटों से गुजर रही है उसके सामने हमारा तात्विक ताकत है खड़े रहने की लेकिन जो समस्था है उसका समाधान भी ढूनना पड़ेगा